जो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल करियर मेकप अकैडमिक्स में आपको ये सुनकर खुशी होगी कि आपका मैथामेटिक्स अब जो है कैंटिन्यू आपके यूट्यूब चैनल पे हर एक लेक्श्चर्स और हर एक कोश्चन जो है वो अपलोड किया जाएगा किसी को भी कोई डाउट आता है तो वो कॉमेट वक्स में जरूर लिखें तैन्थ कलास का आज पहला चैप्टर जो हम स्टड़ी करने जा रहे हैं वो है रियल नंबर हम इसमें पूरी NCRT को डिसकस करेंगे रियल नंबर से अगर हम बात करें थोड़े से बैक्ग्राउंड इसकी जानने की कोशिश करें अपने छोटी क्लासिस में भी भी सीखा होगा रियल नंबर में क्या आता है आपके इसकी डिविजन्स है दो तरह से एक तो आपका रिशनल नंबर साता है और एक आपका इरिशनल नंबर साता है फर्दर इनकी divisions की गई है rational में non-integers rational numbers होते हैं और rational में integers जिनको z से renode करते हैं फर्दर इसकी divisions होती है negative numbers में whole numbers में whole numbers जो है इसमें 0 से शुरू होते हैं और इनी के बीच में natural numbers भी आते हैं जो 1 से शुरू होते हैं यह आपको छोटा सा concept है आपको आलड़ी पता है इसके उपर हम ज़्यादा जोर नहीं देंगे 1.1 जो है exercise आपके 10th की पहला ही question है express each number as a product of its prime factors तो आपने हर एक number को बताना है कि यह product है अपने ही prime factors का तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि prime factors निकाले कैसे जाते है हम 140 को लेते है prime factorization method से 2 से सबसे छोटे table से हम जब इसको निकालते है 7, 2, 14 होता है तो 0 बचा फिर यह 2 से जाएगा क्योंकि last में 0 है 3, 2, 6 बचा 1 यहां पे 7 था आगे लेके जाएगे तो 10 हो जाएगा तो 5, 2, 10 हो जाएगा यह फिर फर्दर करेंगे तो यह 5 से जाएगा 3 से तो जाएगा नी 5, 7 जा 35 फिर 7, 1 जा 7 तो हमने देखा पहले part का answer कैसे निकला वो बेटा निकला आपका 2 multiply 2 multiply 5 multiply 7 तो क्या लिख सकते हैं इसको 2 multiply 2 multiply 5 multiply 7 तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 2 दो बार है तो इसको लिख सकते हैं 2 की power 2 into 5 की power 1 into 7 की power 1 तो पिटा यह है आपका prime factor किसका आपका 140 का अब दूसरा questions है आपके पास 156 तो 156 को कैसे करेंगे हम तो पहले इसका prime factor बना लेते हम 156 को 2 के table से क्योंकि last में even number है 2, 7, 14 होता है तो यहां 15 है बचा 1, 1 इसके साथ जोड़ोगे 16 हो जाएगा 8, 2, 16 होता है फिर 2 से जाएगा यह 2, 3, 6 फिर 1 बचा 1 इसके साथ जोड़ोगे 18 हो जाएगा 9, 2, 18 होता है फिर 2 से जाएगा नहीं यह तो 3 के table से जाएगा 3, 1, 3 और 3, 3, 9 फिर 13 जो है एक प्राइम नंबर है तो ये इसका फैक्टर 1 और खुद का नंबर खुद और 1 है 13 वन्जा 13 तो हम देखती हैं कि प्राइम फैक्टर क्या है आपके 156 के पार्ट नंबर 2 156 कैसे आया यहां पर 2 multiply 2 multiply 3 multiply 13 आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और करके 2 की पावर 2 multiply 3 multiply 13 तो बेटा ये हैं आपके प्राइम फैक्टर निकालने के तरीके एक्सप्रेसी इच नंबर ऐस दा प्रोडेक्ट अफिट्स प्राइम नंबर ठीक है प्राइम नंबर के प्रोडेक्ट तो बढ़ते हैं इसके थर्ड पार्ट की ओर थर्ड पार्ट क्या है थर्ड पार्ट आपका अगर हम देखें तो थरी एट टू फाइब आप देखें आप यहां पे टू से तो जाएगा नहीं है क्योंकि लास्ट में इसके फाइब है थरी से जाएगा यह क्योंकि अगर आपने डिविजिविल्टी रूल्स पड़े होंगे तो 3 और 8 11 होता है 11 में 2 एड करोगे 13 13 और में 5 एड करोगे 18 18 3 से डिवाइड होता है तो 3 के डेबो से यह जा रहा है ठीके 3 कितने 3 affect होता है आप देखो यहां पे ।्रीival भीर करो 3, 4, 12, 3, 2, 6, 1, बचा, 3, 5, 15, फिर जो है ये अब 3 से नहीं जाएगा, 6 और 11, 3 से नहीं जाएगा, ये अब सीधा 5 से जाएगा, तो अब देखो 5 से, कितने 5 से जाएगा, 5, 8, 40, बचा, 2 और 25, 5, 5, 25, तो फिर से ये किस से जाएगा, 5 से जाएगा, 5, 17, 85, और फिर आपका 17 किस से जाएगा, 17 बचा, 17, तो अगर हम इसके प्राइम फेक्टर्स देखें, तो हमारे पस क्या आगया, 3 की पावर 2, इंटू में, 5 की पावर 2, इंटू, 5, 2 बार है, इंटू, 17, तो ये इसके प्राइम फेक्टर आगे, किसके पहले वाले पाट के, अब हम इसी तरीके से अगले कोशन्स को भी करते हैं, वो है आपका, नेक्स्ट पाट, 5,005, तो कैसे जाएगा ये, 5 के टेबल से तो जाएगा, जाएगा ये, क्योंकि, ये, लास्ट में 5 है, 5 टेंजा, हम सीधा, 5, रखेंजा करेंगे, तो किटना आजाएगा, 5 हैंजा, 5 हैंजा, और 5 लजा, 5,005, छीए, जी, देन हम, देखते हैं, इसको किससे जाएगा ये, 7 के टेबल से जाएगा ये आप, छीए, देखो, 7 का टेबल पढ़ो आप, कितने 7 जा, जो है, वो 100 के पास होता है, 10 जा, 70 होत कितना होता 98 होता है तो यहां पर हम जो है इसको 7 के टेवन से करेंगे कितने 7 98 होता है 14 798 फिर आपके पास बचता है यहां पर 2 और साथ में जुड़ा वन तो 7 3021 ठेक है जी उसके बाद 143 आता है तो 143 जो है बेटा वो 11 के टेबल से जाता है और किसी भी टेवर से जाता नहीं है तो आप कर सकते हो 11 वन्जा 11 तो बचा यहाँ पे 3 और 11 थरीजा 33 ठीक है न देखो 11 वन्जा 11 हो गया बचा यहाँ से 3 3 को इसके साथ जो गट 33 हो जाएगा तो 11 थरीजा 33 होता है तो 13 वन्जा 13 ऐसे करके इसके प्राइम फैक्टर्स के आगे आपके 5 जिरो इसके आगे 5 मल्टिप्लाई में 7 मल्टिप्लाई में 11 मल्टिप्लाई में 13 तो यह इसके प्राइम फैक्टर्स हैं आपके 5005 के अब इसके लिए हमारे बस पुर्टी कम जगा बची है तो हम इसको आप स्क्रीन शॉट ले लो हम इसको यहाँ पर अड़ेस्ट करते हैं चिक है सैवन फूर सैवन फूर टू नाइन देखो यह किस से जाएगा यह जो है सैवन्टीन के टेबल से जाएगा सैवन्टीन के टेबल से जाएगा और पहले किसी के टेबल से नहीं जाएगा आपको divisibility rules आने चाहिए 17 के डेबल से जाएगा तो 17 का table पढ़ो आप 17, 3, 2 कितना आता है आपका 51, 17, 4, 2, 68 तो 17, 4, 2, 48 और यहाँ पे 6 बचा और 6 के साथ आगे 2 है तो 62 फिर 17, 3, 2 करना पढ़ेगा हमें जो 51 आजाए तो 51 आगे फिर 11 बचेगा 11 बचेगा तो यहाँ पे 11 बचेगा तो 11 119 हो जाएगा 119 आजाएगा तो 119 किस से जाएगा 119, 17, कितने 17 से जाता है और 7 से ठीक है क्योंकि 7, 7, 49 होता तो हमें पता है कि लास्ट में 7 को 7 से multiply करेंगे तो आजाएगा आप 437 बहुत सरे बच्चे कहते हैं यह जो है प्राइम नंबर इसका फर्दर नहीं होता है ऐसा कुछ नहीं है आपको ट्राइ करना जरूरी बनता ठीक है देखो यह 19 से जाता है तो 19, 1 जा 19, 19, 2 जा कितना होता है 38 होता है यहाँ पे 5 बचा है तो 5 आगे जोड़ोगे 57 तो 19, 3 जा 57 होता है तो 23 1 जा 23 ठीक है जी अब आप देखो इसके क्या प्राइम फेक्टर साइए 17 मल्टिप्लाई 19 मल्टिप्लाई में 23 ठीक है इसाथ ही आपका पहला कोश्चन जो है यहाँ पे खतम हुआ अब अगला कोश्चन जो है बहुम कल करेंगे तब तक के लिए आप लोग इनको अच्छे से रिवाइज करें जा हैं जा भाद